शराब का जो हुआ शिकार,उजड़ा उसका घर परिवार। संताल समाज में नशापान एक गंभीर समस्या है। हर दिन हजारों आदिवासी परिवारों का घर नशापान की चपेट में आकर भरा पूरा परिवार बर्बाद हो रहा है। आदिवासी समाज में नशापान सिर्फ एक सामाजिक बुराई भर नहीं है, बल्कि यह संस्थागत तरीके से मांझी परगना स्वशासन व्यवस्था के द्वारा संचालित एक व्यवस्थित सामाजिक बुराई है। आदिवासी समाज में नशापान एक ऐसी सामाजिक परंपरा है, जो इनकी जड़ें धर्म की विधि विधान तक फैली हुई है, जिसे हांडिया चोडोर कहा जाता है। इस हांडिया चोडोर को कोई और नहीं बल्कि आदिवासी समाज के तथाकथित सामाजिक धार्मिक अगुआ मांझी नायके के द्वारा ही युगों युगों से संचालित है। जिस समाज के सामाजिक अगुआ के कंधे पर समाज को अंधेरे से उजाले की ओर ले जाने की जिम्मेदारी होना चाहिए, वही समाज को नशे की ककहरा सिखाने का काम करते हैं। समय के साथ हर समाज ने अपने आप को सुधार किया है। चूंकि आगे बढ़ने के लिए सुधार आवश्यक होता है। हम सबने देखा है कि नशे की चपेट में आकर भरा पूरा परिवार हर दिन बर्बाद हो रहे हैं। किंतु आदिवासी समाज के लोगों में नशापान से प्रेम की कोई कमी नजर नहीं आता है। बाहा, सोहराय, करम, हरियाली पूजा, छठी, दशकर्म आदि कई ऐसे अवसर हैं जिस दिन संभवतः हर घर में एक शराबी दिखाई देता है। ऐसे अवसर पर शराब के नशे में मदमस्त होकर कोई रास्ते किनारे बेहोशी के हालात में लेटे हुए मिल जाते हैं, कोई लड़ते झगड़ते हुए मिल जाते हैं तो कोई शराब के नशे में हंसता गाता हुआ दिखाई देता है। बच्चे देश और समाज के भविष्य होते हैं। नशापान के संस्कृति में पाले बड़े हुए आदिवासी बच्चे नशापान को समाज का अभिन्न अंग मानते हुए खुद को धीरे धीरे आदिवासियों के हांडिया संस्कृति को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। आदिवासी समाज के अनपढ़ पियनकर तो क्या, पढ़े लिखे लोग भी रूढ़िवादी परंपरा को ही समाज समझते हैं। आदिवासी समाज का अर्थ आदिवासी रूढ़िवादी। आदिवासी समाज बचाने का अर्थ आदिवासी रूढ़िवादी परंपराओं को बचाने से लिया जाता है। हालांकि यह गलत मानसिकता है, किंतु आदिवासी समाज के अधिकांश लोग समाज बचाने का मतलब भाषा, भाषा, धर्म, इज्जत, आबादी, रोजगार, चासबास आदि बचाना नहीं समझते हैं, बल्कि समाज बचाने का मतलब सिर्फ रूढ़ी प्रथा को बचाने से लेते हैं। एक प्रकार से आदिवासी समाज पिछड़ेपन के प्रदर्शन को ही आदिवासी का होना समझते हैं। रूढ़ी परंपरा क्या है? एक बेकार परंपरा ही तो है। परंपरा हर समाज में होती है। सामाजिक सुधार भी हर समाज में होती है। किंतु यदि किसी समाज में सामाजिक सुधार का घोर विरोध किया जाता है तो वह समाज रूढ़िवादी समाज कहलाता है। अर्थात वह समाज इस बात का विचार नहीं करता है कि वर्तमान समयानुसार क्या अच्छा है और क्या बुरा है। सच कहूं तो जो समाज अच्छा और बुरा का फर्क करना नहीं जानता है वह समाज लुटता और मिटता जरूर है।
आदिवासी समाज इसका एक जीता जागता उदाहरण है। आदिवासी समाज के लोग आदिवासी समाज एक प्राचीन समाज होने का ढोल अवश्य पीटते हैं, किंतु अपने आप को बचाने में कामयाब क्यों नहीं है, इसका जवाब उनके पास नहीं होता है। अभी भी आदिवासी समाज खुद के पहचान को स्थापित करने में सफल नहीं है। इससे ज्यादा और क्या विडंबना हो सकती है। आदिवासी न धार्मिक पहचान से, न भाषाई पहचान से पहचाने जाते हैं। आदिवासी कौन है, अभी तक यह अज्ञात है। कुछ लोग आदिवासियों को उनकी विशिष्ट संस्कृति से पहचानते हैं, किंतु सवाल यह है कि बिना धर्म से संस्कृति का उदय कैसे हो सकती है। चूंकि संस्कृति का जनक तो धर्म होता है। नशापान के विरुद्ध आदिवासी समाज में ज्यादा कुछ नहीं कहा गया है। चूंकि आदिवासी समाज के अधिकांश लोग रूढ़ी परंपरा के घोर समर्थक होते हैं। आदिवासी समाज में परंपरा और संस्कृति के नाम पर धड़ल्ले से नशा का सेवन आज भी किया जाता है। अच्छे और भले लोग भी नशापान का शिकार होकर बर्बादी के कगार पर पहुंच जाते हैं। संताल समाज में तीन ऐसे व्यक्तित्व हैं जिन्होंने धार्मिक और सामाजिक नशापान के बारे में कुछ कहा है। इन तीनों के नाम हैं माइनस एक पंडित रघुनाथ मुर्मू, दो गुरुजी शिबू सोरेन, तीन दिसोम गोमके श्री सालखन मुर्मू। एक पंडित रघुनाथ मुर्मू। पंडित रघुनाथ मुर्मू नशापान के खिलाफ नहीं थे। धार्मिक और सामाजिक सांस्कृतिक नशापान के खिलाफ भी नहीं थे। उनका सिर्फ इतना कहना था कि लोग हांडिया का सेवन सोच समझकर करें। उनकी यह बात पंडित रघुनाथ मुर्मू के द्वारा ही रचित लाकचार सेरय लघु पुस्तिका से प्रमाणित है। पंडित रघुनाथ मुर्मू हांडिया नशा के सेवन के बारे में जो कुछ भी लिखा और कहा है, आदिवासी समाज में आज भी उनके इस बात का बहुत अधिक प्रभाव है। जब भी नशापान दूर करने की मुद्दा को उठाया जाता है तो कुछ लोग पंडित रघुनाथ मुर्मू जी को आगे रखकर हांडिया समर्थन में उतार जाते हैं। वे कहते हैं कि रघुनाथ मुर्मू ने हांडिया चोडोर का विरोध कभी नहीं किया, नशापान का विरोध नहीं किया, बल्कि जरूरत के हिसाब से हांडिया सेवन का पक्षधर थे। दो गुरुजी शिबू सोरेन। गुरुजी शिबू सोरेन शुरुआती दिनों में नशापान के खिलाफ काम करने के जरिए ही आदिवासी लोगों के बीच आए थे। गांव-गांव जाकर श्री शिबू सोरेन हांडिया नशापान का विरोध किया करते थे। हांडिया विरोध के कारण ही लोग शिबू सोरेन को जानने पहचानने लगे थे। उसके बाद ही महाजन के खिलाफ लोगों को गोलबंद करना शुरू किया। बाद में जब वे राजनीति में आए तो उन्होंने नशापान के खिलाफ आंदोलन को छोड़ दिया। यह जरूर है कि शिबू सोरेन आज भी हर मंच से शराब न पीने की सलाह जरूर देते हैं। तीन जीवित बोंगा श्री सालखन मुर्मू। जीवित बोंगा श्री सालखन मुर्मू न सिर्फ नशापान का विरोध कर रहे हैं, बल्कि आदिवासी समाज के तमाम सामाजिक धार्मिक बुराइयों के खिलाफ मुखर होकर बेबाकी से अपनी बात रखते हैं। डायन प्रथा, सामाजिक और धार्मिक नशापान, दारू के द्वारा शादी में दो मांझी के बीच एकरारनामा करना और बोंगा बुरु में हांडिया चोडोर करना, रुमोग, बुलोग, ईर्ष्या द्वेष, डंडोम, बारोन, महिला विरोधी मानसिकता इत्यादि। यहाँ तक कि उन्होंने स्वशासन व्यवस्था के खिलाफ भी आंदोलन छेड़ रखा है।
चूंकि आदिवासी समाज के तथाकथित अगुआ मांझी बाबा आदिवासियों के हासा, भाषा, धर्म, इज्जत, आबादी, रोजगार, चासबास बचाने के लिए कोई काम नहीं करते हैं, बल्कि उल्टे गरीब और मजबूर आदिवासियों के ऊपर डायन, डंडोम, बारोन आदि प्रपंच चलाकर लोगों को परेशान करते हैं। धर्म परिवर्तन के लिए लोगों को मजबूर करते हैं। जीवित बोंगा श्री सालखन मुर्मू आदिवासी सेंगेल अभियान नामक सामाजिक संगठन के बैनर तले सामाजिक धार्मिक आंदोलन चल रहा है, जो अब अपने चरम पर है। जीवित बोंगा श्री सालखन मुर्मू का स्पष्ट विचार है कि समाज बचाने के लिए जुमिद का होना आवश्यक है। जुमिद से ही हासा, भाषा, धर्म, इज्जत, आबादी, रोजगार, चासबास बचेगा। इसी से समाज बचेगा। किंतु जुमिद तभी बनेगा जब समाज में मौजूद गलत परंपराओं का त्याग किया जाएगा। जो संस्कृति या प्रथा आदिवासी समाज के आगे बढ़ने के रास्ते में बाधक बने हुए हैं, उसके खिलाफ बोलना और काम करना जरूरी है। धार्मिक और सामाजिक नशापान आदिवासी समाज की एक गलत परंपरा है। नशापान के कारण आदिवासी समाज में कई प्रकार के गंभीर समस्याएं पैदा हुई हैं। गरीबी, अशिक्षा, राजनीतिक अज्ञानता, वोट की खरीद बिक्री, परिवार में कलह, डंडोम बारोन, युवाओं में भटकाव, शारीरिक और मानसिक कुपोषण इत्यादि। नशा संपूर्ण समाज के लिए एक गंभीर समस्या है, किंतु आदिवासी समाज में नशापान के धार्मिक और सांस्कृतिक स्वीकृति चिंता का विषय है। जो समाज नशा को सामाजिक और धार्मिक जीवन के अभिन्न अंग के रूप में शामिल करे, उस समाज की दुर्गति होना तय है। यही कारण है कि आज आदिवासी समाज सबसे पिछले पायदान पर खड़ा है। पिछड़ेपन के धब्बा लिए आदिवासी समाज को आज को सुधार जाना चाहिए। जीवित बोंगा श्री सालखन मुर्मू के बताए रास्ते का अनुसरण करें और आदिवासी समाज को मरने मिटने से बचाएं। वीरेंद्र कुमार बास्के, सेंगेल ओनोलिया, बोकारो, झारखंड।